आज से एक अंधे का डर बनूँगा।
Junior NTR, Saif Ali Khan and JanhviKapoor की Devara रिलीज हो चुकी है, लेकिन जितनी इस फिल्म से लोगों को उम्मीद थी ना, उतनी ना तो ये पब्लिक को पसंद आई है और ना ही उतनी कमाई कर पाई है।
तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
भाई इतनी हाइप बनाना ही खराब है। सबको लगा कि आरआरआर के बाद जूनियर एनटीआर की कोई फिल्म आ रही है, भाई अब तो ना थिएटर में बवाल मच जाना है, लेकिन ये तो मामला एकदम ठुस निकला।
Bye bye, tata, good bye, गया।
और अब जितने लोग कमेंट सेक्शन में ये टाइप करने लग गए हैं कि पहले इसका ओपनिंग डे कलेक्शन तो देख लो, तो मैं उनसे बस ये कहूंगी,
रुको जरा, सबर करो।
क्योंकि तुमने शायद ओपनिंग डे कलेक्शन पर नजर डाली है, मैं डे वाइज कलेक्शन आपको बताने आई हूं एंड फिर हो जाएगा दूध का दूध और चाय की चाय। वैसे सैफ अली खान या फिर जूनियर एनटीआर, आपको फिल्म में सबसे अच्छी एक्टिंग किसकी लगी, मुझे कमेंट करके बताएं। और क्या चल रहा है Devara का बॉक्स ऑफिस पर हाल, that I'll tell you in this video. Junior NTR के नाम का जितना फायदा Devara को मिलना था वो शायद फिल्म की ओपनिंग को मिल गया, क्योंकि फिल्म ने अपने ओपनिंग डे पर टोटल 142 करोड़ का कलेक्शन किया है वर्ल्ड वाइड, जिसमें से इंडिया से 82.50 करोड़ का कलेक्शन हुआ है। बट यहां पर मेजर पैसा साउथ से आया है और हिंदी बेल्ट में ये फिल्म बाहुबली, केजीएफ जैसा कमाल तो नहीं कर पाई। हिंदी बेल्ट से सिर्फ 7.2 करोड़ का कलेक्शन हुआ है। बट स्टिल पहले ही दिन पर 100 करोड़ पार कर जाना इज अ बिग थिंग। लेकिन ये स्टार्स का जादू ना पहले दिन तो काम कर जाता है, पर बाद में तो अच्छी फिल्म, अच्छी स्टोरी, अच्छी एक्टिंग की ही फिल्म चलती है और वहां तो मामला थोड़ा सा
अबे क्या बोल रहा है? पिलियल बोल, पिलियल बोल।
क्लियर ये है कि क्रिटिक्स और पब्लिक के रिव्यूज को अगर देखा जाए तो इस फिल्म ने उतना ज्यादा इंप्रेस तो नहीं किया है एंड ये बस एक फुस्सी बॉम्ब जैसी फिल्म बन के रह गई है, विच मीन्स कि इतनी हाइप क्रिएट करने के बाद भी हाथ पल्ले कुछ पड़ा नहीं। और हिंदी बेल्ट वाली पब्लिक तो इसलिए नाराज हो रही है क्योंकि भाई पता नहीं ये लोग पैन इंडिया फिल्म रिलीज तो करते हैं बट ये डबिंग को क्यों इतनी किरकिरी कर देते हैं यार। पहले दिन पर तो इंडिया में 82 करोड़ कमाई कर दी, लेकिन डे टू पर ये फायर थोड़ा सा ठंडा हो गया। 38 करोड़ का कलेक्शन किया डे टू पर और डे थ्री पर तो बस 40.3 करोड़ का कलेक्शन हुआ। और मंडे का तो भाई साहब मत पूछो, सिर्फ 12 करोड़ का कलेक्शन हुआ है। नहीं नहीं, हिंदी बेल्ट की बात नहीं कर रही हूँ, इंडिया के टोटल कलेक्शन की बात कर रही हूँ, सिर्फ 12 करोड़। मतलब एकदम से ना रोलर कोस्टर राइड चल रही है इसकी बॉक्स ऑफिस पर और ये डिप पहले ही वीकेंड पर ज्यादा भारी नुकसान था। एंड यार जान्हवी कपूर को बस डांस करने के लिए रखा था क्या? मतलब बंदी को दो चार सीन्स के अलावा कुछ ज्यादा भाव ही नहीं दिया गया। इससे अच्छा इसे कैमियो बोल देते तो इज्जत तो बच जाती यार। मतलब क्या पता था उनका रोल इतना छोटा होगा। जब प्रमोशंस में इतनी ज्यादा स्पॉटलाइट उन्हें दी ही थी तो लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उनका थोड़ा इम्पैक्टफुल सा प्रेजेंस होगा, बट यार नहीं, JanhviKapoor स्क्रीन पर कब आई कब चली गई किसी को पता भी नहीं चला। और क्रिटिक रिव्यूज में ये भी कह रहे हैं कि she was there but not quite. मतलब भाई देवरा के स्टार स्टडेड कास्ट के बावजूद जान्हवी की प्रेजेंस कुछ खास नहीं थी।
बात तो सही है। <laughs>
पहले वीकेंड में बॉक्स ऑफिस नंबर्स में इतना ज्यादा फर्क आ गया है और अभी तक फिल्म ने टोटल 173 करोड़ का कलेक्शन किया है इंडिया से। एंड लेट्स सी ये आगे कैसे सरवाइव कर पाती है। तो भाई देखो, एक्सपेक्टेशंस वर्सेस रियलिटी का असली सीन ये है कि Jr NTR के स्टारडम ने मूवी को एक सॉलिड ओपनिंग तो दी है, लेकिन सस्टेन करना ना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। और JanhviKapoor की परफॉर्मेंस तो वैसे भी साइड में हो गई है। फिल्म का फ्यूचर अब डिपेंड करता है वीक डे पर और उसके कलेक्शन पर, वरना पब्लिक का इंटरेस्ट कल छोड़ो आज ही ठंडा पड़ सकता है। वैसे किस किस ने देवरा देख ली है एंड आपके हिसाब से क्या देवरा का हाइप जस्टिफाइड था या फिर नहीं, मुझे कमेंट करके बताएं। And yes, do not forget to like and share this video and yes, keep watching Switch.